Joe Biden America के राष्ट्रपति बनने के बाद आज पहली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। white house ने बाइडेन के प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर तैयारी भी कर ली है।
white house के प्रेस सचिव जेन साकी की ओर से बताया गया है कि जो बाइडेन अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के बाद पहली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जो बाइडेन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। white house में बाइडेन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। बाइडेन के प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। इससे पहले बाइडेन के प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने को लेकर अमेरिकी मीडिया में कई तरह के सवाल खड़े हो रहे थे। बाइडेन ने बीस जनवरी को अमेरिकी राष्ट्रपति पद का शपथ लिया था। बताया जा रहा है कि राष्ट्रपति बनने के बाद इतने लंबे समय तक बाइडेन के प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने को लेकर विपक्षी दल के नेता भी हैरानी जता रहे हैं।
खबर है पुणे से, जहां मूक और बधिरों के लिए एक नायाब रेस्टोरेंट तैयार किया जा रहा है, जो न केवल आकर्षण का केंद्र बना हुआ है बल्कि मूक और बधिरों के लिए आत्मनिर्भर का साधन बनकर उभरा है।
ये तस्वीरें मुंबई के टेरेसाइन रेस्टोरेंट की हैं, जो इन दिनों आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इस रेस्टोरेंट की खासियत इसे बाकी रेस्टोरेंट से अलग करती है। दरअसल पुणे में टेरोसाइन नाम से खोले गए इस रेस्टोरेंट को विशेष मूक बधिरों को ध्यान में रखकर तैयार किया गया है, जिसमें करीब बीस मूक बधिर लोग काम कर रहे हैं। रेस्टोरेंट में पूरा स्टाफ साइन लैंग्वेज में बात करता है। डीलिंग से लेकर मेन्यू कार्ड तक और सर्विस और बिलिंग तक हर कॉन्सेप्ट को खास तरीके से तैयार किया गया है। रेस्टोरेंट का डिजाइन यहाँ आने वाले लोगों को काफी पसंद आ रहा है। कस्टमर एम्बियंस से लेकर खाने तक का भरपूर आनंद ले रहे हैं।
इस टाइप का उपक्रम चालू किया है, तो मैं तो सबसे चाहूँगा कि आप लोग भी इन लोगों को मदद करें।
मध्य प्रदेश के सतना में लूट की एक बड़ी वारदात हुई है। बदमाशों ने बंधक बनाकर तीन करोड़ नकदी के साथ साथ तीन किलो सोने की लूट की है।
पुलिस के आला अधिकारियों के साथ पूरी टीम है। एक तरफ पूछताछ तो दूसरी तरफ तफ्तीश जारी है। एम पी के सतना में डकैती की एक वारदात ने पुलिस के होश उड़ा रखे हैं। सतना के बाबूपुर चौक के शिवपुरा गांव में अज्ञात लुटेरों ने मारपीट कर तीन करोड़ नकद और तीन किलो सोने के आभूषणों की लूट की वारदात को अंजाम दिया। पुलिस के मुताबिक बदमाशों ने लूट के साथ साथ फार्म हाउस के कर्मचारियों को बंधक बनाकर पीटा।
उनके फार्म हाउस के जो कमरा है उसमें रखी हुई राशि तीन करोड़ की राशि और करीब थ्री के जी गोल्ड, इसको लोगों के द्वारा ले जाया गया है।
पुलिस की फॉरेंसिक टीम भी इस वारदात की जांच में जुट गई है। आसपास के गांव में भी पूछताछ की जा रही है।
खबर है आगरा से, जहां एक सनसनीखेज वारदात सामने आई है। खंदौली क्षेत्र में जांच करने गए एक दारोगा की गोली मारकर हत्या कर दी गई।
यू पी में बदमाशों के इन दिनों हौसले बुलंद हैं। आलम यह है कि आगरा में एक दरोगा की बेदर्दी से गोली मारकर हत्या कर दी गई। मृत दरोगा का नाम प्रशांत बताया जा रहा है।
सब इंस्पेक्टर जैसे ही पास में पहुंचा, उसने अपने एक अवैध वेपन से फायर किया जो उनके सब इंस्पेक्टर की गर्दन में लगा, जिससे उनकी मृत्यु हो गई।
दरोगा दो सगे भाइयों के खेत से जुड़े विवाद की पड़ताल के लिए आगरा के खंदौली क्षेत्र के नरहरा गांव गए थे। मौके पर कहासुनी इतनी ज्यादा बढ़ गई कि दो भाइयों में से एक ने तमंचे से दरोगा को गोली मार दी। पुलिस वाले के कत्ल की खबर सामने आते ही पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया। पुलिस के आला अधिकारी भी मौके पर पहुंचे। फिलहाल पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है।
राजस्थान के जालौर में दिल दहला देने वाला सड़क हादसा हुआ है। स्कूल से घर लौट रहे चार बच्चों को एक तेज रफ्तार कार ने कुचल डाला।
सड़क पर कफन में लिपटी लाशें पड़ी है, भीड़ जुटी है, चीख पुकार मची है। राजस्थान के जालौर में एक भीषण सड़क हादसे में चार स्कूली बच्चों की मौत हो गई। बच्चे स्कूल से अपने घर वापस लौट रहे थे, इसी दौरान एक तेज रफ्तार कार ने इन्हें पीछे से टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि मौके पर ही चार स्कूली बच्चों ने दम तोड़ दिया। मरने वालों में दो छात्र और दो छात्राएं हैं। हादसे के बाद मासूमों के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बताया जा रहा है कि तेज रफ्तार के कारण चालक कार का बैलेंस खो बैठा था, जिसकी वजह से कार सड़क के नीचे उतर गई और किनारे पर चल रहे बच्चों को कुचलते हुए खेतों में चली गई। फिलहाल पुलिस ने आरोपी ड्राइवर के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है।
और अब हम आपको ब्रज की लठमार होली की मनमोहक तस्वीरें दिखाने वाले हैं। बरसाने की लठमार होली के बाद कन्हैया के गांव में ये लठमार होली खेली गई है।
महिलाओं के हाथों में लठ है, पुरुषों के हाथों में ढाल। महिलाएं लठ बरसा रही है और पुरुष ढाल के सहारे खुद को बचा रहे हैं। ब्रज की लठमार होली की ये मनमोहक तस्वीरें नंदगांव की है। बरसाना की होली के बाद बुधवार को नंदगांव में एक बार फिर भक्तों ने लठमार होली का आनंद लिया।
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत पहली बार देखी है ये चीज़ कुछ ऐसी, और इतना अच्छा लग रहा है ना, भीड़ लाजमी है यहाँ पे।
राधा रानी के गांव में होली खेलने के बाद इस बार होली कन्हैया के गांव में खेली गई। नंदगांव में होली की जमकर धूम मची। हर्षोल्लास के साथ फाग गाकर भक्तों ने जमकर रंग अबीर और गुलाल उड़ाया।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।